अस्सलाम वालेकुम welcome back to Progress Pioneer. मेरा नाम हसाम अयूब है। आज Adobe Illustrator for Beginners की क्लास नंबर फोर है। आज की क्लास में हम लोग देखेंगे Paint Brush Tool को, बल्ब टूल को एंड Pencil Tool को। सो लेट्स स्टार्ट इट. तो ये हम लोग आ गए हमारे Illustrator पे। Illustrator पे हमारे लेफ्ट साइड पे जो टूल बार है, इसमें यहाँ पे देखें सबसे पहले टूल आता है paint brush tool. Paint brush tool basically क्या करता है कि इससे जब हम लोग कोई चीज़ ड्रॉ करते हैं, ये ज़्यादातर इस्तेमाल होता है जब आप लोगों ने ड्राइंग करनी होती है या कोई स्केच बनाना होता है या कैलीग्राफी करनी होती है, उस टाइम पे ये तीनों टूल इस्तेमाल होते हैं। तो यहाँ पे इसे हम लोग देखें तो ये इसी तरह हमारे पास लाइंस वगैरह ड्रॉ करने के लिए, किसी का फेस बनाने के लिए, किसी लोकेशन को हम लोगों ने अगर ड्रॉ करना हो तो इससे करते हैं। अब यहाँ पे इसको हम लोग इसकी प्रॉपर्टी पहले देख लेते हैं। इस टूल पे मैंने क्लिक किया, यहाँ पे प्रॉपर्टी पैनल पे आ गया। अगर आपका प्रॉपर्टी पैनल आपको शो नहीं हो रहा तो सिंपली यहाँ से आके बॉटम में आना है। बॉटम में यहाँ पे आपके पास प्रॉपर्टी पैनल होगा, इस पर क्लिक करना है तो यहाँ पे आपके पास प्रॉपर्टी पैनल आ जाएगा। प्रॉपर्टी पैनल पे यहाँ पे मैं टूल ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देखें हमारे पास कुछ ऑप्शन हैं, इन्हें पहले समय समझ लेते हैं। फिडेलिटी एक्यूरेट होने से मुराद क्या होगा कि अगर मैं कोई चीज़ ड्रॉ करता हूँ तो उसी तरह ड्रॉ, और अगर स्मूथ हो तो स्मूथ क्या मतलब होगा कि अगर वहाँ पे कोई जो है जिग जैग है तो वो स्मूथ हो जाए। तो इसको मैं आपको करके दिखाता हूँ। यहाँ पे सबसे पहले एक्यूरेट करते हैं, इसे मैं ओके करता हूँ तो यहाँ पे मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। तो ये देखें एक्यूरेट में क्या हुआ है कि बिल्कुल जो है ना इस पॉइंट पे ये जो है ना जिग जैग है, जबकि यही चीज़ अगर मैं दोबारा ड्रॉ करता हूँ यहाँ से एक्यूरेट पे करके ओके किया मैंने यहाँ से और इसे मैंने इस तरह ड्रॉ किया, तो यहाँ पे अगर मैं जूम करूँ तो ये देखें दोनों में डिफरेंस देखें, ये स्मूथ है जबकि ये बिल्कुल एक्यूरेट है जिस तरह मैंने ड्रॉ की। तो ड्राइंग करते हुए हमारे हाथ से स्मूथ ड्राइंग हो उसके लिए हम लोग ये जो है ना इस्तेमाल करते हैं, और अगर हम लोग हंड्रेड परसेंट स्मूथ कर देंगे तो वो भी ठीक नहीं होता, इसलिए इसे मिडल में रखते हैं। इसके बाद क्या है कि fill new brush stroke. Fill new brush stroke का क्या फ़ायदा है कि जब हम लोग इसे बाई डिफ़ॉल्ट अगर ऑन रखते हैं तो अगर मैं कोई चीज़ ड्रॉ करता हूँ तो यहाँ से मैं ऐसे कोई चीज़ ड्रॉ कर दी है मैंने इस तरह, तो ये देखें ये जो हम लोग ड्रॉ कर रहे हैं, जो लाइन है, ये पाथ है, इसके साइडों पे जो हमारे पास शेप बन रही है, इसकी फिल बन रही है, तो वो ऑटोमेटिकली कलर हो गई है, ठीक है। लेकिन हम लोग ये ज़्यादातर चीज़ें यूज़ नहीं करते, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि जब हम लोग कोई शेप ड्रॉ करते हैं, जस्ट लाइक अगर मैं इस तरह कोई शेप ड्रॉ करता हूँ तो ये देखिए ये फिल हो जाएगी ऑटोमेटिकली अगर मैंने यहाँ से ये ऑप्शन सेलेक्ट किया होगा। इसी तरह कीप सेलेक्टेड क्या होता है, कीप सेलेक्टेड यहाँ पे अगर मैं करूँ, सबसे पहले इसके अलावा हम लोग यहाँ पे करते हैं तो जब मैं यहाँ से कुछ ड्रॉ कर रहा हूँ तो ये देखें यहाँ पे सिलेक्शन नहीं हुई इसकी, ठीक। लेकिन इसी की जगह यहाँ पे अगर मैं कीप सेलेक्टेड कर दूँ, इसे डिसेबल कर देता हूँ, इसे अनेबल कर देता हूँ और इसे ओके करता हूँ, तो यहाँ पे देखें जब मैंने इसे ड्रॉ किया तो ये सिलेक्ट हो गया, ऑटोमेटिकली सिलेक्ट हो गया। तो इस ऑप्शन को अभी इतना ज़्यादा हमारे पास इस्तेमाल नहीं होता, तो इसलिए हम लोग इसे जो है ना इसे भी डिसेबल कर देते हैं। <clears throat> बाकी इस ऑप्शन को जो है ना हम लोग एडिट सिलेक्टेड पाथ इसे इसी तरह हम लोग एज it is रहने देंगे, हम लोग ये आगे चल के देखेंगे। तो ये हम लोगों ने सबसे पहले बात की कि जब भी हम लोग यहाँ से ब्रश टूल से, Paint Brush Tool से कोई चीज़ ड्रॉ करते हैं तो हमारे पास बाई डिफ़ॉल्ट क्या होता है कि हमारे पास पाथ जो है ना वो ड्रॉ हो रहा है। जबकि इसकी जगह अगर हम लोग सेकंड टूल की बात करें तो यहाँ पे जब हम लोग कोई चीज़ ड्रॉ कर रहे होते हैं, ये देखें जब हम लोग यहाँ पे कोई चीज़ ड्रॉ कर रहे होते हैं तो ये जो हमारे पास ड्रॉ हो रहा है ये पाथ नहीं है, ये बेसिकली शेप है, ठीक है। आपको इसका मैं जो है ना एडवांटेज बताता हूँ। यहाँ ये ड्रॉ किया, इसका मैंने स्ट्रोक कर दिया ट्वेंटी परसेंट और यहाँ से मैं इस तरह ड्रॉ करूँ तो ये देखें ये इसका पाथ का स्ट्रोक आ गया। जबकि इसके अंदर अगर मैं फिल करना चाहूँ तो यहाँ से मैं इसे फिल भी कर सकता हूँ, फिल कर लिया। लेकिन अगर हम लोग इसकी की जगह यहाँ से सेकंड टूल सेलेक्ट करें तो यहाँ पे आके मैं ये ड्रॉ कर रहा हूँ तो ये हमारे पास फिल है। यहाँ पे ये देखें इसे मैं सेलेक्ट करता हूँ यहाँ से, तो ये देखें ये हमारे पास फिल है और स्ट्रोक हमारे पास नन है। यहाँ से अगर मैं इसका कलर चेंज करता हूँ तो ये देखें ये हमारे पास अंदर कलर चेंज हो रहा है, जबकि स्ट्रोक में कुछ नहीं है। अगर यहाँ पे मैं स्ट्रोक में भी कलर फिल करता हूँ, यहाँ पे स्ट्रोक में ब्लैक कर देता हूँ और उसे इंक्रीज़ करता हूँ तो ये देखें ये इसकी साइडों पे जो है ना, साइड्स पे, बाउंड्रीज पे ये बेसिकली पाथ ड्रा हुआ है। जबकि यहाँ पे क्या था कि ये पाथ था और इसकी जगह पे यहाँ पे फिल आ रहा था। तो होपफुली आपको इसका डिफरेंस नज़र आ गया होगा। अब इसके बाद अगर हम लोग नेक्स्ट टूल की बात करें तो वो Pencil Tool है। तो Pencil Tool बेसिकली क्या होता है कि जब हम लोग कोई चीज़ ड्रॉ करते हैं इस तरह, तो ये देखें इसने एंकर पॉइंट्स लगाए हैं। जब हम लोग पेन टूल से हम लोगों ने लास्ट सेशन में देखा था कि पेन टूल जब हम लोग इस्तेमाल करते हैं तो जब जहाँ पे कर्व हो रहा होता है वहाँ पे ये एंकर पॉइंट्स आ रहे होते हैं। तो इसमें और उसमें क्या फ़र्क है, यहाँ पे अगर हम लोग देखें ना तो यहाँ से हम लोग जो, जो हम लोगों ने शेप बनाई है इसे कंटिन्यू करना चाहे तो कंटिन्यू कर सकते हैं। यहाँ से देखें अगर मैं इसे इस तरह से कंटिन्यू करता हूँ तो ये मेरे पास एक शेप बन गई है। और अब मैं अगर इस शेप को यहाँ से सेलेक्ट करूँ और इसका पाथ बनाऊँ तो ये देखें ये मेरे पास एक शेप बन गई। तो इसी तरह जैसे हम लोगों ने शेप टूल में यहाँ से इनके अंदर हम लोग फिल कर रहे थे कि चारकोल करना है या कोई चीज़ करनी, हम लोगों ने स्ट्रोक बढ़ाना, तो ये देखें यहाँ से हम लोग इस तरह भी इसे डिज़ाइन कर सकते हैं।
इसी तरह यहाँ पे Paintbrush Tool में भी इसी तरह हम लोग कर सकते हैं, जबकि इस टूल में हम लोग इस तरह नहीं कर सकते। तो इसके बाद अगर हम लोग इस साइड पे आ जाए तो यहाँ पे सिंपली ये हमारा स्ट्रोक आ रहा है, यहाँ पे हमारी ओपेसिटी आ रही है। ओपेसिटी मैंने लास्ट टाइम भी बात की थी कि कितना क्लियर है आपका ऑब्जेक्ट। यहाँ पे मैंने इसे क्लिक किया तो ये देख, ये फेडेड हो गया। अगर इसे मैं टेन पे ले जाऊँ, ट्वेंटी पे ले जाऊँ तो ये देख मज़ीद फेडेड हो गया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ऑफसेट, लास्ट टाइम भी हम लोग ऑफसेट की बात नहीं थे कर सकते। तो ऑफसेट बेसिकली क्या होता है कि ये मैंने ये मैंने एक शेप बनाई है, ठीक है। तो अब मैं चाहता हूँ इसी तरह की शेप इससे थोड़ा सा बड़े साइज़ में यहाँ पे बन जाए, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, इसका ऑफसेट पे यहाँ पे प्रॉपर्टी पैनल पे आके यहाँ पे ऑफसेट पे क्लिक करूँगा। ऑफसेट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे मैंने इसे बताना है कि मैंने कितना डिस्टेंस रखना है। मैं यहाँ पे इसका डिस्टेंस रख देता हूँ थर्टी, ठीक है। तो ये देखें, ये हमारे पास उसी तरह की जो है ना शेप बन गई है, लेकिन उससे थोड़ा सा ऑफसेट हो गया, थोड़ा सा इंक्रीज़ हो गया साइड, ठीक है। तो मैंने यहाँ से इसे ओके किया। यहाँ से मैंने प्रीव्यू अनेबल किया हुआ है, आप लोगों ने भी प्रीव्यू अनेबल करना, वरना आपको नज़र नहीं आएगा कि ये ओके होने के बाद किस तरह होगा। तो यहाँ पर मैंने इसे ओके किया। तो इसी तरह अगर हम लोग शेप में बात करें तो शेप में भी इसी तरह हम लोग ऑफसेट बना सकते हैं। ये देखें, इसी तरह हम लोग ऑफसेट्स बना सकते हैं। तो आज की क्लास में यही कुछ था। इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में मुलाकात हो। अस्सलाम वालेकुम।